है, उस पे बातें भी किया है और उन चीज़ों पे। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि आज का दिन जो था वो महिलाओं का दिन था और महिलाओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, खास करके राजस्थान के महिलाओं ने। पर साथ ही साथ हमारे पास, हमारे यहाँ पे भारत जोड़ो यात्रा में यहाँ पे कुछ ऐसे भी महिलाएं थे जो दूसरे प्रदेश प्रदेशों से आए, जैसे कि प्रिया दत्त जी आई थी, फिर कुछ एमएलएज है, प्रणति जी है और का, काफ़ी और भी महिलाएं हैं जो दूसरे प्रदेशों से भी आया यहाँ पे राजस्थान और महिलाओं के और भारत जोड़ो यात्रा में चलने के लिए। बहनों, अगर हम ये सोचें और भाइयों भी जो पत्रकार है, कि असली रूप में आज ये हमें एहसास हुआ कि जो पॉलिटिकल एम्पावरमेंट, राजनीतिक सशक्तिकरण हम महिलाओं को कहाँ से मिला। हम महिलाओं को राजनीतिक सशक्तिकरण राजीव जी के कारण 33% जो रिजर्वेशन सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट को वो ले, जो लेके आए उनके द्वारा मिला। और आज जिस बड़ी संख्या में कई महिलाएं आके बात कर रहे थे और अपने आप को जब इंट्रोड्यूस कर रहे थे कि मैं ग्राम प्रधान की मेंबर हूँ, मैं सरपंच हूँ, मैं तो खुशी हो रही थी। और सही मायने में जो कांग्रेस पार्टी ने महिलाओं को असली रूप में राजनीतिक रूप से सशक्त किया वो यहाँ पे देखने मिला। धन्यवाद।
मैं दिव्या मदेरना, विधायक हूँ राजस्थान से। भारत जोड़ो यात्रा जैसे कि आप देख रहे हैं, अब एक यात्रा नहीं, एक जन आंदोलन बन चुकी है। ऐतिहासिक समर्थन उसको पूरे हिंदुस्तान में मिल रहा है। दक्षिण के बाद जब हिंदी पट्टी के स्टेट्स में आई तो आप देखिए कि ऐतिहासिक रूप उसने सड़कों पर लिया, जिसके आप स्वयं गवाह हैं। आधी आबादी के लिए हर स्टेट के अंदर एक दिन तय किया गया है राहुल जी की तरफ से। बहुत जरूरी है कि महिलाएं फ्रंट लीडरशिप का हिस्सा हों, उनके हाथ में उनके हाथ में कलम हो जिससे वो निर्णय ले सकें। हम सिर्फ रिप्रेजेंटेशन नहीं, आगे की लीडरशिप कैसे डेवलप करें, एक बहुत गहरी सोच के साथ राहुल जी काम कर रहे हैं। युवाओं और महिलाओं पे उनका हमेशा से खास फोकस रहा है। ये तीसरा स्टेट है जब वो महिलाओं के लिए विशेषकर उन्होंने एक दिन तय कर रखा है कि हर स्टेट के अंदर एक दिन होगा। महिलाएं पार्टी की एमएलए एमपीज तो हैं जो मिल सकती हैं, आम पदाधिकारी, कांग्रेस के पंचायत समिति के सदस्य, ब्लॉक लेवल्स के और उस पूरे एरिया के लोग उनसे मिल सकें, संवाद कर सकें, वे उनकी व्यथा और वेदना को सुन सकें, उसके निराकरण के लिए वो तुरंत एस सीएम साहब होते हैं या जो भी उस वक्त लीडर साथ में चल रहे हैं उस वक्त उनको इंस्ट्रक्शंस देते हैं, कलेक्टर एसपी को बुलाया जाता है। जैसे आपने पर, कल का एक परिदृश्य देखा होगा, एक बच्ची थी और उसको तुरंत अंदर ले गया और वो बिल्कुल मिलते ही इतने मानवीय भाव के साथ, इतनी आत्मीयता के साथ वो मिलते ही भावुक हो गई, उसकी तुरंत उसका निस्तारण किया गया। तो मैं ये मानती हूँ कि एक नई उमंग, एक नई उम्मीद, इस भारत जोड़ो यात्रा में विशेष रूप से एक आधी आबादी का जो दिन दिया है, उसे ये संकेत राहुल जी पूरे भारत के अंदर दे रहे हैं, जहां पर कि हम महिलाओं को फ्रंट लीडरशिप में रखने के लिए संकल्पबद्ध हैं। हम राजनीति के द्वार महिलाओं के लिए खोलने के लिए प्रतिबद्ध हैं और अगर वो कोई कर सकता है सही मायने में तो कांग्रेस पार्टी कर सकती है, राहुल गांधी जी कर सकते हैं। बिल्किस बानो का केस हमने देखा था कि किस तरीके से भाजपा शांत थी, महिलाओं का मुद्दा था, कांग्रेस पार्टी ने उसे उठाया। तो कोई भी प्रताड़ना का या महिलाओं को कॉर्नर करने का कोई भी मुद्दा है, उस पर कांग्रेस पार्टी कभी चुप नहीं रही है। ये हमारा हमारा संकल्प बद रहे। जैसे कि अभी नेताजी नेताजी बता रही थी कि महिलाओं का सशक्तिकरण के लिए राजीव जी पंचायती राज में तैंतीस परसेंट लेकर आए और मैं स्वयं उस पंचायती राज की प्रोडक्ट हूं कि मैं तैंतीस प्रतिशत की जो रिजर्व महिलाओं की सीट है उससे आई थी। एंड मैं राहुल गांधी जी की सोच की प्रोडक्ट हूं कि एक युवा महिला को टिकट देकर आज विधायक के रूप में मुझे जनता की और किसान की आवाज बनने का मौका दिया। नई फ्रंट लीडरशिप को डेवलप करने के लिए, भारत की महिलाओं को और सशक्त करने के लिए, नए पायदान पर लाने के लिए भारत जोड़ो से भी हम ये संदेश दे रहे हैं। और आ, मैं आपसे एक विशेष अनुरोध करना चाह रही हूँ कि जब मैं मीडिया की वैन में कई बार करीब जाती हूँ तो विशेषकर जो यंग महिला रिपोर्टर्स हैं, जो 10-10 12 किलोमीटर चलती हैं, उनकी बड़ी ये रहती है कि हम महिलाओं से मिलवा दीजिए। तो मैंने कहा आप कांग्रेस ज्वाइन कर लें तो मैं शायद प्रेस को अंदर ले जा सकूं, उसके अलावा तो मैं ले जा नहीं सकती। तो मैं कोशिश करूंगी कि तीन रिपोर्टर्स हैं, not for an interview but personally आज महिला दिवस है तो शायद मैं आपको मिला पाऊं। Thank you.
आप सभी को नमस्कार। मैं रचना समलेटी सरपंच हूँ और यही उदाहरण है आप सबके सामने भारत जोड़ो यात्रा का और कांग्रेस पार्टी के महिला सशक्तिकरण का। एक मिसाल के तौर पर एक आदिवासी महिला जो सरपंच है, उसको आप सबके सामने बोलने का, रिप्रेजेंट करने का प्रेस में ये जो अधिकार मिला है, ये सिर्फ कांग्रेस पार्टी की देन है। मैं भारत जोड़ो यात्रा का हिस्सा हूँ, महाराष्ट्र से कंटिन्यू पैदल पद यात्रा कर रही हूँ, तो मेरे बहुत सारे अनुभव हैं। पर आज जो विशेष दिन महिलाओं का था उसके लिए मैं आपको बताना चाहूंगी कि रूरल एरियाज में, ग्रामीण इलाकों में जब महिलाओं को ये पता चला कि हमसे राहुल जी एक दिन मिलेंगे, एक दिन का समय सिर्फ महिलाओं के लिए तय किया है, तो बहुत सारी महिलाएं रात को दो बजे राहुल जी से मिलने के लिए हमारे कैंप के बाहर तैयार थी। अब बहुत दूर दूर से, पूरे राजस्थान से महिलाओं ने बढ़ चढ़ के इस यात्रा में हिस्सा लिया है। राहुल जी से मिली, अपने समस्याएं, शिकायत और अनुभव उनसे शेयर किए हैं और बहुत सारा आशीष और आशीर्वाद उनको दिया है इस भारत जोड़ो यात्रा को सफल बनाने के लिए। उन सभी महिलाओं में एक अच्छी ऊर्जा और उमंग का संचार इस यात्रा से हुआ। मैं खुद इस यात्रा में आज जब राहुल जी से मिली तो उन्होंने ये मुझसे कहा कि आज का जो दिन है वो सिर्फ और सिर्फ महिलाओं के अनुभव सुनने का, उनको यात्रा से क्या संदेश जा रहा है, वो क्या महसूस कर रही हैं, वो सिर्फ वो सुनने का दिन है। बहुत अच्छा विशेष दिन रहा, मैं खुद भी मिली। धन्यवाद।
मैं झालावाड़ बॉर्डर से साथ में लगी हुई हूँ। आज जब महिलाओं का संचालन था, वो दृश्य देखकर बहुत ही अच्छा लगा कि महिलाएं भी प्लेटफॉर्म पर आकर के भारत जोड़ो यात्रा का पूरा भागीदारी, हिस्सेदारी निभा रही है और आगे से आगे बढ़ करके उनका साथ दे रही है। स्वर्गीय राजीव जी गांधी जी ने अपने एक्ट में परिवर्तन करके 33% महिलाओं को आरक्षित किया। इसी बदौलत आज मैं जिला प्रमुख हूं। जिला प्रमुख बनने के बाद मैं 8 ब्लॉक में महीने का राउंड रहता है मेरा, प्रमुख आपके द्वार उनके बीच में जाती हूं। वहां की छोटी-छोटी कार्यकर्ताएं, सरपंच, प्रधान, जो भी सब वहां रहती है महिलाएं जो घूंघट से बाहर नहीं आ सकती, उनकी प्रॉब्लम्स वहां पर मैं सुनती हूँ और साथ में सारे अधिकारी रहते हैं, उनसे उनका निस्तारण होता है। तो ये बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है कि हम गांव के अंदर जाकर के और उनकी समस्याएं सुन रहे हैं। आज 12 डिस्ट्रिक्ट से भी 5000 कार्यकर्ताएं आज इस रैली में सम्मिलित होगी। आज सम्मानीय राहुल जी से जब हमारी बात हुई तो मैं झालावाड़ से अभी तक आज बहुत ही अच्छा लगा कि उन्होंने महिलाओं के बारे में ही पूछा, महिलाओं से ही बात की, उनकी समस्या सुनी। हम लोग सब महिलाएं वहां पर थी, उन्होंने हमसे सुझाव भी पूछे, परेशानी भी सुनी। बहुत अच्छा लगा आज, मतलब अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रही हूँ कि ये क्षण, ये पल हमारे लिए बहुत ही यादगार साबित होंगे आने वाले टाइम में। हम सभी महिलाओं को बहुत गर्व है कि हम इस भारत जोड़ो यात्रा की आज हिस्सेदारी निभा रहे हैं और हम साथ रहे हैं। मैं ज्यादा से ज्यादा निवेदन करूंगी कि जब तक ये यात्रा चले हमारे क्षेत्र से ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़े और इससे जो सम्माननीय राहुल जी गांधी का जो संदेश है कि नफरत को छोड़ो और जो बेरोजगारी कमर तोड़ रही है उससे हमारे लोगों को कैसे ऊपर उठाएं, हिंसा की प्रवृत्ति जो फैल रही है उससे निजात पाएं और भारत में भाईचारा, आपसी व्यवहार, ऊंच नीच, जात पात, उस सभी का भेदभाव मिटा करके एक दूसरा।
अपना अनुभव साझा कर रही हैं, आइए सुनाते हैं।
सरकार की स्कीमों के माध्यम से लाखों करोड़ों लोग लाभान्वित हो रहे हैं। हमारा मुद्दा यही है कि राजस्थान सरकार कांग्रेस की सरकार है, मुख्यमंत्री ashok gehlot जी के नेतृत्व में हम सब लोग चल रहे हैं और गरीब को गणेश मान के कल्याण करने के लिए हम लोग कार्य कर रहे हैं। हम अंतिम छोर तक, जो हमारी पार्टी का मूल मंत्र है, जो राहुल गांधी जी चाहते हैं, जो हमारे खड़गे साहब अध्यक्ष जी चाहते हैं, हमारी प्रिय नेता सोनिया गांधी जी चाहती हैं कि हमारी महिला सशक्त हो, हम अंतिम व्यक्ति तक पहुंच के उसको विकास की योजनाओं के माध्यम से जोड़ सकें। ये सपना साकार राजस्थान की सरकार मुख्यमंत्री ashok gehlot जी के नेतृत्व में कर रही है और मुझे लगता है कि हम लोग इस बार चार वर्षों के कार्यकाल के अंदर महिला सशक्तिकरण के बहुत से मुद्दों को छू पाए हैं और लाखों महिलाओं तक हम लोग पहुंच पाए हैं जिनको जरूरत थी सरकार की विभिन्न प्रकार की योजनाओं की। Thank you.
शुक्रिया। अंत में मैं यही कहूँगा कि राजीव गांधी जी ने जैसा कि बार-बार कहा गया है, तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन से पंचायत और नगर पालिकाओं में एक तिहाई आरक्षण महिलाओं का प्रावधान कर दिया। इसके अलावा अभी लोग भूल गए हैं कि 10 साल पहले, 11 साल पहले मनमोहन सिंह जी की सरकार जब थी हुकूमत में, महिला आरक्षण बिल राज्यसभा में पास हुआ था, जहां विधानसभा और लोकसभा और राज्यसभा में एक तिहाई आरक्षण महिलाओं को मिलेगा, पर वो लोकसभा में पारित नहीं हो पाया। अभी भी वो बिल जिंदा है, क्योंकि राज्यसभा कभी भंग नहीं होता है, लोकसभा भंग हो जाता है चुनाव के बाद, पर राज्यसभा बरकरार है, चलता रहता है। तो कांग्रेस पार्टी की हमेशा मांग रही है और सोनिया जी ने खुद प्रधानमंत्री को एक दो बार खत भी लिखा है कि ये बिल जल्द से जल्द आप लोकसभा में लाइए, कांग्रेस पार्टी का समर्थन आपको मिलेगा। पर 8 साल हो गए हैं नरेंद्र मोदी जी की सरकार, वो अभी तक वो बिल का जिक्र भी नहीं हुआ है, उसकी बात भी नहीं हो पाई है। पर हम चाहते हैं कि जैसे ही एक तिहाई आरक्षण महिलाओं को पंचायत और नगर पालिका संस्थाओं में मिला है, वही राज्यसभा, लोकसभा, विधानसभा में मिले, और वो बिल राज्यसभा में पारित हो बा-, हो गया है। इसका माने है सिर्फ लोकसभा में पारित हो जाएगा तो वो कानून बन जाएगा। अगर आप कु-, कुछ सवाल पूछिए। हाँ हाँ, हाँ, महिलाएं से पूछिए, ठीक है। एक मिनट, एक मिनट, या please, uh, one second, Shailendra please get some water, she is coughing too much. हाँ हाँ बोलिए।
ऑफ कोर्स हमारा संशोधन में, हमारे संविधान में संशोधन हुआ है। 20% हमने प्रावधान किया है हमारे संविधान में, हमारे पार्टी के संविधान में, पार्टी रिजर्वेशन। हम, हम, हम एकमात्र पार्टी हैं जहां संविधान में, हमारे पार्टी के संविधान में प्रावधान किया है महिलाओं के लिए। ये बात अलग है, ये बात अलग है कि हम नहीं, वो लक्ष्य हम पूरा नहीं कर पाए हैं, मैं स्वीकारता हूं, वो कमी रही है और वो हमें जल्द से जल्द उसको ठीक करना पड़ेगा, सुधारना पड़ेगा। पर हमारे संविधान के अनुसार, पार्टी के संविधान के अनुसार महिलाओं के लिए आरक्षण है, टिकट में नहीं, पार्टी संगठन के पदों के लिए अधिकार आरक्षण है। टिकट के लिए विचार होगा जब हमारी प्लीनरी सेशन होने वाली है फरवरी 2023 में रायपुर में, और मैं समझता हूं नए अध्यक्ष खड़गे जी इस पर जरूर विचार करेंगे। जो संवैधानिक प्रावधान है उसको हम पूरा पहले करें, अगर वो हम पूरा करें तो हमारे लिए वो पहला मील पत्थर साबित होगा।
बिल तो सर है ही, जब बिल आ जाएगा तब तो आप दोगे ही दोगे तैंतीस परसेंट टिकट, तो क्यों ना आपकी पार्टी अगर शुरुआत कर दे तो एक प्रेरणा हो जाए, तो एक बिल की जरूरत ही नहीं होगी। मान लीजिए लोकसभा और राज्यसभा विधानसभा।
नहीं नहीं, सीटों में, हाँ वो बिल तो मैंने कहा ना, राज्यसभा में सीट पास हो गया है, वो बिल पास हो गया है। लोकसभा में वो भंग, लोकसभा भंग हो गया और लोकसभा में उसका विरोध भी हुआ था। कुछ क्षेत्रीय पार्टी उस, उनके यूपी के पार्टी थे, बिहार के पार्टी थे।
फिलहाल इस।